राजस्थान में चुनाव नजदीक है और नेताओं के आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी जारी है। Congress के वरिष्ठ नेता Pramod Krishnam के बयान पर प्रदेश BJP अध्यक्ष CP JOSHI ने बड़ा पलटवार किया। उन्होंने कहा, ये Congress की चाल है, उनका चेहरा और चरित्र सामने आ गया है। इतना ही नहीं, Congress के लोग राम से नफरत करते हैं। जोशी ने कहा कि राजस्थान में अपराध, भ्रष्टाचार Congress की तुष्टीकरण की नीति से बढ़ा है। उन्होंने Congress सरकार और मुख्यमंत्री Ashok Gehlot पर निशाना साधते हुए कहा कि Congress सरकार ने तुष्टीकरण की पराकाष्ठा पार कर दी है। राजस्थान में BJP की सरकार आते ही दहशतगर्दों को या तो घरों में बैठना पड़ेगा या फिर राजस्थान छोड़कर जाना पड़ेगा। Congress की सरकार को अब राजस्थान की जनता स्वीकार नहीं करने वाली। वहीं राजस्थान BJP अध्यक्ष CP JOSHI ने दौसा में चार साल की बच्ची से सरकारी अधिकारी द्वारा दुष्कर्म किए जाने की घटना को निंदनीय करार दिया। उन्होंने कहा कि राजस्थान में बहन बेटियां और मासूम बच्चियों तक को सुरक्षा नहीं मिल पा रही है। Congress सरकार के राज में भ्रष्टाचारियों का पैसा लॉकर से बाहर आ रहा है, नरेगा में भ्रष्टाचार हो रहा है, बच्चों के पोषाहार में भ्रष्टाचार किया जा रहा है, लेकिन अब BJP सत्ता में आने के बाद भ्रष्टाचारियों को सजा दिलाने का काम करेगी। CP JOSHI ने कहा कि Congress की तुष्टीकरण की नीति का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि गांधी परिवार के नजदीकी आचार्य Pramod Krishnam ने आज उनकी हकीकत सबके सामने ला दी है। आचार्य Pramod Krishnam ने साफ कर दिया कि Congress में कुछ नेता ऐसे हैं जिन्हें राम से नफरत है। इन नेताओं को हिंदू शब्द से नफरत है। ये हिंदू धार्मिक गुरुओं का अपमान करना चाहते हैं। इससे Congress का असली चेहरा राजस्थान की जनता के सामने आ गया। राजस्थान BJP अध्यक्ष ने कहा कि ये वही Congress सरकार है जिसने राजस्थान में राम दरबार को तोड़ा, उच्च न्यायालय में राम के पैदा नहीं होने का हलफनामा दिया और शिव मंदिर को तोड़ा है। वहीं दूसरी ओर केंद्र की BJP सरकार है जिसने राजस्थान सहित देश भर के मंदिरों को जोड़ने और जीर्णोद्धार का कार्य किया है। इसी Congress सरकार ने लंपी बीमारी के दौरान मुआवजा देने में गौपालकों से भेदभाव किया। हजारों की संख्या में गौ माता की मौत हुई और इस Congress सरकार ने कुछ ही लोगों को मुआवजा दिया। वहीं CP JOSHI ने राजधानी के परकोटे से हो रहे पलायन को लेकर भी Congress सरकार पर गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि शहर की तीन विधानसभाओं में एक बाइक पर पांच-पांच लटक कर घूम रहे हैं, लेकिन उन पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही। राजस्थान की जनता इसे स्वीकार नहीं करेगी। तो राजस्थान BJP अभी Congress के वरिष्ठ नेता Pramod Krishnam को घेरने की तैयारी में है। खैर, इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। नमस्कार।